आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू और फूल गोभी का सूखा मसालेदार सब्जी जिसके लिए कुछ सूखे मसालो को पहले जाय रोस्ट कर लेंगे उसके लिए मैंने एक चम्मच जीरा लिया है साबुद जीरा हाफ चम्मच सौफ आठ दस काली मर्च और एक चम्मची धनिया साबुद धनिया कराही गर्म है इसलिए ज्यादा टाइम इसको लगेगा नहीं स्लो पे बिल्कुल जब भी आप भूने तो बिल्कुल मीडियम आज पे भूने इससे क्या होता है ना अच्छे से भूनाता तो इ जब इसको आप कूटके सबझी में डालेंGe तो बहुत ही अच्छा अच्छा ओसाल आए मैं प्रण कोट में और इसको निकाल लिए हैं हलका ठंडा होगा तब इसको खल मुसल में या ओप जो मारवल काता नहां इसको आप कूट लिखाई disc अब सब्जी के तरका लगाने के लिए उसी कराई में मैंने एक बड़ा चमच सल्सों का तेल लिया है उसमें चौथाई चमच सल्सों के दाने डाले ये तरकने लगा तो थोड़ा सा चौथाई चमची साबुच जीरा जब ये दोनों अच्छे से तरक जाएगा तो इसमें फूल गूबी डालूंगी जो मैंने अच्छे से काटके इसको बॉयल पानी में दस मिनिट के लिए नमक के साथ छोड़ दिया था उसके बाद इसके पानी को निकाल के अच्छे से क्योंकि जब पानी से डिरेक्ट देने जब आप तेल में जालेंगे ना तो बहुत तेल करक के बाहर निकलता है इसलिए थोड़ा सथ तेल को में गूबी को आप पानी से निकाल के किसी च्छने पे ये पानी उसका गड़ने दे अब उसके मसाला के लिए मैंने ये फुला हुआ मुफली दो घंटे के लिए फुला प्रिस्ट बना लेंगे आप इसको मिक्सर में पीसलें जब तक गूभी ऴुन आता है गूबी भून गया है थोड़ा मसाला भी मेरा तायार हो गया है पीसलिये गूबी को पहले भूनने का एक श्रावी चाला जाता है और एक शोना चोना साभ़ा घंट मेंटे जब आप ऑत इसमें मैंने बॉइल्ड आलू जाला है दो मीडियम साइज का आलू लिया था आप इसमें कच्छा आलू भी डाले तो कच्छा आलू जब भी डाले तो गोभी के साथ ही डाले दें वो दोनों एक साथ भूना जाता है मैं बॉइल डालू इसले ली क्योंकि इसमें कहना कि भूनने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और आलू भी ज्यादा नहीं लगता है दोनों को पहले अच्छे से भून लेंगे थोड़ा गोभी भी 80% कोख हो गया था तब आलू डाले थे मरलब दोनों मिला के आप 80% हो गया आलू को जादा मैंने भून जाने अब उसी कराही में फिर हाफ चमच सरसो तेल लेकर करके अग चुटकी भर इसमें तरका लगाएंगे जीरा का क्योंकि सब चीज में मैं तरका दे रही हूं न पहले गोभी आलू भूंजा उसमें भी इसलिए थोरा सा वैसे चौथाई चमच हींग हींग डाजेशन में हल्प करता हो और इसका फ्लेवर भी अच्छा आता है जो लोग प्याज लहसन नहीं खाते वह हींग दें तो उससे भी आपको प्याज लहसन की कमी नहीं खलेगी बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है सबजी का सबजी हो दाल हो और डाजेशन में तो यह हल्प करता ही है अब प्याज में ने चौप्ट डाला एक मीडियम साइज का की यह रहलों छेलते साइज को आज़ट अटेस्में यह लाता है फैस में नहीं जावा नहीं घराइब थोर फी अत्वर और इसमें प्शा हुए सारा मिसाला डाल और जितमाटरे मेला यही आपे पास काजू नहीं रहता या प्याज लहसन ने खाते थां भी पेस्ट हमेंसे सब्जी में दifies बहुत ही क्रीमी अच्सवें अच्छेल कि या सब्जी होता है सब्छी और मुंफली तो हरके घर इंट है मेरी मैकसिमल रेष्पी ऐसी होती है जो आपके पास है मुंफली जंजरली कर दो सब्जि smallest और मगज काजू ये सब हो सकता कि कभी ना भी हो लेकिन मुफली ऐसी चीज है कि हमेशा रहते इसके और इसका टेस्ट भी अच्छा आप इसका यूज करें चौथाई चमच हल्डी हलका मसाला भूना अब उसी के साथ चुंकि टमाटर का वो जो रस रहता है ना तो ये उसके साथ ये मसाला सारा भून जाएगा बाकी चौथाई चमच ही लाल मिर्च पॉडर लिया मैंने टमाटर के साथ भी हरी मिर्च पीसा था इसलिए लाल मिर्च कम लिये हैं थोड़ा सा तीखा आप लोग अपने हिसाब से कम या ज्यादा कर सकते हैं और बिल्कुल ही स्लोप मसाला को भूनना है तब तक भूनना है जब तक कि ये मसाला ओल ना छोड़ने लगे या सब एक साथ भूनते हुए ही यदि आप कम तेल डालते हैं तो क्या होता ना कभी आपको लगेगा कि ये तेल तो नहीं छोड़ा लेकिन ये भूना के इसकी खुस्बू भी अच्छी आने लगती है और ये आपस में एक दूसरे से मिलके मतलब वो दो जैसा बनने लगता है तो दोनों इसका पहचान है नमक स्वादा नुसार आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आए तो प् आपको मिल जाए अब धक धके थोड़ा इसको भूनेंगे यदि मसाला आपका नीचे चिपकने लगे कम तेल के कारण तो आप हलका हलका पानी का छीटा देके इसको भूने बहुत ही अच्छी सब्जी बनती है तेल कम तेल कम मसाले में और खाने में ये सुखी सब्जी अब इस मसाले के साथ पांच मिनट भूनोंगी प्रिप्रेशन से ले करके बनाने तक में 15-20 मिनट जाता है यदि आप आलू को बॉयल करेंगे गोभी को काटेंगे इसको ब्लांच करेंगे तो थोड़ा साथ टाइम उसमें जाता नहीं तो ऐसे अगर आपका पहले से तयार हो जाती है जो खाने में भी टेस्टी बनाने में भी असान इसको ढग ढग करके इसलो पे ही भूनेंगे जिससे की सारा मसाला आलो गोभी के साथ मिक्स हो जाए एक दूसरे के फ्लेवर को दोनों मिल जाए अच्छे से भून गया है अब यह देखने में अच्छा लग रहा है हाफ चमच मैंने सुद्गी डाला थोरा सा धनिया पती जब सुद्गी और धनिया पती डालें तो स्लोपिक करके दो मिनिट के लिए ढग देंग देंग सबको अच्छे से मिक्स कर देता है सब्ची तैयार है अब सर्व करके आप लोग को दिखाएं सर्विंग बावल में ले लिए कटोरी में और उपर से धनिया पती से आप का अनिस करें स्प्रिंग अनियन से गार्निस करें यह नहीं भी कुछ है तो आप ऐसे ही इसको खाएं कैसा लगा मेरे वीडियो को प्लीज सब्सक्राइब करें पसंद आता है तो और आपका कुछ कमेंट है कुछ आपको पूछना है तो आप मेसेज भी कर सकते हैं यह आप रोटी के साथ खाएं पराथा के साथ खाएं जटपट बन जाता है आलू भी ब्लांच के हो और फूल गोभी को पकने में ज्यादा टाइम लगता नहीं है तो देखें पन के सब्सक्राइब जटपट तयार है